क्षेतर में भारत ने एक और बड़ी उपलब्धी हासिल कर ली है ओडिशा के बालासोर तट से गुरुवार को भारत ने एडवांस डेयर डिफेंज सुपरसोनिक इंटरसेप्टर मिसाइल का सफल परिक्षन कर जता दिया की जल्द ही आसमान के क्षेतर में भारत एक बड़ी ताकत होगा इस इंटरसेप्टर मिसाइल की सबसे बड़ी आसियत यह है कि भारती सीमा की ओर आती किसी भी मिसाइल को यह आसानी से नश्ट कर सकती है भारत का यह हिस साल तीसरा मिसाइल परीक्षन है जिसमें सफलता पूर्वक सुपरसोनिक बेलेस्टिक मिसाइल ने अपनी ओर आती किसी भी मिसाइल को भेदने में सकला प्राप्त की है एक इंटरसेप्टर मिसाइल द्वारा प्रित्वी के वायू मंडल के तीस किमी उचाई के भीतर किसी भी मिसाइल को निशाना बना कर देश की सीमाओं पर हमला करने से रोका जा सकता है टाइमस ओफ इंडिया की खबर के अनुसार परीक्षन के बाद एक रक्षा सूत्रम ने बताया कि इसने अपने लक्षे को सीधे भेदने में सफलता हासिल की है और ये बड़ी उपलब्धी है बता दें कि इस से पहले भी इसी श्रेणी की दो मिसाइलों के परीक्षन बीते एक मार्च और ग्यारार फरवरी को भी किया जा चुका है सूत्र के अनुसार आज का परीक्षन उड़ान के दोरान इंटरसेप्टर के विभिन माप दन्नों को परखने के लिए किया गया था जो पूरी तरह सखल रहा जिस मिसाइल का आज परीक्षन किया गया वे 7.5 मीटर लंबी सिंगल स्टेट सॉलिड रॉकेट मिसाइल है जिसे रिमोट द्वारा संचालित किया गया